हेलो class 9th के मेरे प्यारे बच्चों, आज हम Cell Division टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो fundamental unit of life chapter का अगला टॉपिक है और आखिरी टॉपिक है। तो बहुत छोटा सा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक में हमको ये जानना है कि सेल डिवाइड होते हैं तो नए सेल बनते हैं, तो वो डिवाइड होने के तरीके क्या हैं, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Cell Division टॉपिक, बहुत ही बेसिक है। तो सबसे पहले आपको याद होगा जब हमने पढ़ा था कि सेल थ्योरी स्लीडेन और स्वान ने दिया था, तो सेल थ्योरी में यही था कि new cells arise from pre existing cells, यानी पहले से जो सेल्स लिविंग हैं उनसे ही नए सेल बनते हैं। भाई नए सेल कहाँ से बनेंगे? पुराने सेल से, है ना। तो इसी प्रोसेस को, है ना, पुराने सेल से नए सेल्स का बनना, यही प्रोसेस है Cell Division. तो वही लिखा है कि new cells are formed in organism in order to grow. अगर हमारी बॉडी को ग्रो करना है, बॉडी में डेवलपमेंट करना है, तो नए सेल्स का बनना जरूरी है। जब हम पैदा हुए थे हम बहुत छोटे थे, साइज में बहुत छोटे थे, कान छोटे, नाक छोटे, आंखें छोटी, हाथ छोटे, पैर छोटे, है ना। लेकिन समय के साथ हमारी हाइट बढ़ रही है, हमारे बॉडी का ग्रोथ हो रहा है, तो हमारे बॉडी के अंदर जो सेल्स हैं वो भी तो मल्टीप्लाई हो रहे हैं, उनका भी तो नंबर ग्रो हो रहा है, है ना। तो इसका मतलब कि अगर बॉडी को ग्रो करना है तो सेल्स का नंबर इंक्रीज होना पड़ेगा, और सेल्स का नंबर इंक्रीज होने के लिए पुराने सेल्स से नए सेल्स बनना जरूरी है, ठीक है। और जो नए सेल्स बनते हैं वो पुराने सेल्स को रिप्लेस भी करते हैं, जो डेड सेल्स हैं उनको रिप्लेस करते हैं, और जो इंजर्ड सेल्स हैं उनको रिप्लेस करते हैं। एंड कभी-कभी गैमेट्स बनाने के लिए भी, जो कि रिप्रोडक्शन में हेल्प है, Cell Division होता है। तो Cell Division का काम क्या है? Cell Division का काम है to produce new cells to replace old dead and injured cells and also to form gametes, ठीक है। तो अगर आपसे कुछ पूछा जाए what is the main role of cell division, तो Cell Division का मेन रोल है न्यू सेल्स प्रोड्यूस करना, ताकि वो नए सेल्स पुराने डेड और इंजर्ड सेल्स को रिप्लेस कर सके और यहां तक कि गैमीट्स का भी फॉर्मेशन कर सके, और जो गैमीट्स रिप्रोडक्शन में हेल्प करेंगे। बात समझ में आ गई, ठीक है। तो the process by which new cells are made is called cell division. तो नए सेल्स जिन प्रोसेस से बनते हैं और ये नए सेल्स पुराने डेड और इंजर्ड सेल्स को रिप्लेस करते हैं, इसी प्रोसेस को हम Cell Division कहते हैं। तो डेफिनेशन क्लियर हो गई, ठीक है। अब आपके एनसीईआरटी में जो डिवीजन बताया है वो दो टाइप का डिवीजन बताया है। तो there are two main types of cell division, mitosis and meiosis, ठीक है। अब दोनों में अंतर है, दोनों है Cell Division, लेकिन दोनों के प्रोसेस में कुछ डिफरेंस है और इसीलिए हमने दोनों को अलग नाम दिया है, एक नाम माइटोसिस, एक नाम मियोसिस। तो क्या डिफरेंस है, थोड़ा इस डायग्राम को देखकर आइडिया लग जाएगा, ठीक है। अगर माइटोसिस की बात करें तो माइटोसिस में ये रहा आपका पेरेंट सेल या ओल्ड सेल, है ना, ये आपका पेरेंट सेल है और पेरेंट सेल से जो न्यू सेल्स बने वो कितने बने? दो। तो माइटोसिस Cell Division में एक पेरेंट सेल से दो नए सेल्स का फॉर्मेशन होता है, डॉटर सेल कह लो या न्यू सेल्स कह लो, ठीक है, या डॉटर सेल कह लो या न्यू सेल्स। तो पेरेंट सेल एक था लेकिन Cell Division के बाद दो न्यू सेल बने, तो ऐसे Cell Division को माइटोसिस कहते हैं। लेकिन मियोसिस में क्या होता है? मियोसिस में एक पेरेंट सेल है, ठीक है, लेकिन उससे बनने वाले जो डॉटर सेल या न्यू सेल्स हैं वो दो नहीं है, चार है, है ना, क्या है? चार है। तो बात समझ में आई, क्लियर? तो यहां पेरेंट सेल एक था लेकिन डॉटर सेल फोर थे। तो यहां मैं कह सकता हूं कि माइटोसिस Cell Division से, माइटोसिस Cell Division से दो सेल्स प्रोड्यूस होते हैं एक पेरेंट सेल से, लेकिन मियोसिस से एक पेरेंट सेल से फोर डॉटर सेल प्रोड्यूस होते हैं। बात समझ में आ गई, क्लियर? अब इसके कुछ और खासियत है, अभी हम देखते हैं। तो the process of cell division by which most of the cells divide for growth, यानी ऐसा Cell Division जिससे सेल्स का नंबर बढ़े और सेल्स के नंबर बढ़ने के कारण बॉडी की ग्रोथ हो, ऐसे Cell Division को हम माइटोसिस कहते हैं, ठीक है। तो the process of cell division by which most of the cells divide for growth, growth करने के लिए, बॉडी की ग्रोथ के लिए जो Cell Division होता है जिससे सेल्स का नंबर इंक्रीज होता है, उस Cell Division को हम माइटोसिस कहते हैं। In this process each cell called mother cell divides to form two identical daughter cells. अब जिसको मैंने यहां पेरेंट सेल नाम दिया था ना, उसी को यहां कह, कह रहा है क्या, मदर सेल। तो मैं इस पेरेंट सेल को मैं हटाकर मदर सेल अगर लिख दूं तो भी बात वही है, क्योंकि मदर भी तो पेरेंट ही हुई। तो माइटोसिस में क्या होता है? माइटोसिस में एक मदर सेल से, एक मदर सेल से दो आइडेंटिकल डॉटर सेल प्रोड्यूस होते हैं, two identical daughter cells. Identical कहने का मतलब बिल्कुल हूबहू सेम है ना, जैसा कि आप यहां देख पा रहे हैं, देख पा रहे हो, ये आपका एक मदर सेल है, this is the one mother cell, और मदर सेल में Cell Division हुआ तो दो डॉटर सेल प्रोड्यूस हुए जो आपस में आइडेंटिकल है, two identical daughter cell produce हुए, ठीक है। The daughter cells have the same number of chromosome as the mother cell. एक खास बात और कि माइटोसिस Cell Division में जो डॉटर सेल्स में जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम होते हैं वो उतने ही होते हैं जितने क्रोमोसोम मदर सेल में थे। अगर मदर सेल में क्रोमोसोम्स 44 हैं तो डॉटर सेल्स में भी 44, 44 होंगे।
अगर यहां 23 है तो यहां भी 23, यहां भी 23 होंगे, यानी नंबर ऑफ क्रोमोसोम आपके सेम रहेंगे। ये धी-, ये चीज ध्यान रखनी है। The daughter cells have the same number of chromosome as the mother cell. It helps in growth and repair of tissue. तो बॉडी की ग्रोथ होगी, नए सेल्स बनेंगे, वो नए सेल्स पुराने डेड और इंजर्ड सेल्स को रिप्लेस करेंगे, तो बॉडी की ग्रोथ भी होगी और बॉडी में रिपेयरमेंट भी होगा, है ना। तो ये सब काम माइटोसिस Cell Division से होता है। तो जब भी माइटोसिस का नाम आएगा आपको दो चीजें मेनली याद रखनी है, दो क्या तीन चीजें। पहली बात कि माइटोसिस Cell Division बॉडी की ग्रोथ और रिपेयर के लिए होता है। माइटोसिस Cell Division में एक मदर सेल से दो आइडेंटिकल डॉटर सेल बनते हैं और मदर सेल में जितने क्रोमोसोम होते हैं उतने ही क्रोमोसोम डॉटर सेल्स में भी होते हैं, सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है। लेकिन, लेकिन हमारे जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, अगर ह्यूमंस की बात करें तो ये रहा मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये रहा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है। अब मेल में रिप्रोडक्शन के लिए क्या बनता है? स्पर्म मेल में, और ह्यूमन फीमेल्स में, ह्यूमन फीमेल्स में रिप्रोडक्शन के लिए क्या बनता है? एग। क्या बनता है? एग, ठीक है। ये भी सेल है, ये भी सेल है, एग भी सेल है, स्पर्म भी सेल है, ठीक है। स्पर्म कहां बनता है? मेल्स में बनता है, कहां? टेस्टिस में, यहां स्पर्म बनता है। और फीमेल्स में एग कहां बनता है? ओवरी में। बात समझ में आ गई? तो स्पर्म और एग का फ्यूजन होगा तभी क्या बनेगा, इस प्रोसेस को फर्टिलाइजेशन कहेंगे, और तभी फिर क्या बनेगा बताइए? तभी आपका जाइगोट बनेगा, जाइगोट आगे चल के एम्ब्रियो बनेगा, एम्ब्रियो आगे चल के फीटस बनेगा, और फीटस आगे चल के एक नए बच्चे में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो जो हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है या टिश्यू है, वहां स्पेसिफिक सेल्स होते हैं जो डिवाइड होते हैं और डिवाइड होकर क्या बनाते हैं? गैमीट। जैसे स्पर्म और एग दोनों किसके एग्जाम्पल हैं? दोनों गैमीट के एग्जाम्पल हैं। किसके एग्जाम्पल है? ये फीमेल गैमीट और स्पर्म मेल गैमीट। समझ में आई बात? ये मेल गैमीट और ये फीमेल गैमीट। डन। अब जब बॉडी में रिप्रोडक्शन की जरूरत होती है तो reproduction is different from growth. तो जब बॉडी में ग्रोथ करनी है तो माइटोसिस Cell Division होगा, लेकिन जब बॉडी में रिप्रोडक्शन की जरूरत पड़ती है और रिप्रोडक्शन तभी होगा जब गैमीट्स का फॉर्मेशन होगा, तब आपका मियोटिक Cell Division होता है, ठीक है। और मियोटिक Cell Division कैसे होता है अब आइए देखते हैं।
They divide. कौन डिवाइड? दे मतलब कौन? हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन या टिश्यू के जो सेल्स होते हैं वो डिवाइड होते हैं एक दूसरे प्रोसेस से, जब उन्हें क्या बनाना होता है? गैमीट बनाना होता है। और वो प्रोसेस है Cell Division का कौन सा? Meiosis, which involves two consecutive cell division. तो मियोसिस में Cell Division दो स्टेप में होता है। अगर आपने माइटोसिस देखा तो यहां एक ही स्टेप में हो गया, एक स्टेप में एक सेल से दो सेल बन गए। लेकिन मियोसिस में दो स्टेप में Cell Division होता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये पहला स्टेप, ठीक है, और पहला स्टेप के बाद ये दूसरा स्टेप। तो ये आपका मदर सेल है। मदर सेल कितनी है? एक। और ये सेल्स कहाँ के सेल्स हैं? रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के सेल्स हैं। तो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के जो सेल्स होंगे वो दो स्टेप में डिवाइड होंगे और फाइनली चार डॉटर सेल बनेंगे, और चारों डॉटर सेल में जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम होगा वो मदर सेल का हाफ होगा। जैसे यहां देखो कितने क्रोमोसोम थे, एक दो तीन चार, लेकिन डॉटर सेल्स में कितने हैं? दो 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 दो, यानी कि यहां चार क्रोमोसोम, यहां सब में दो दो क्रोमोसोम। तो इसका मतलब क्रोमोसोम का नंबर क्या हो गया? हाफ हो गया। बात समझ में आ गई? तो मियोटिक Cell Division में दो कंसेक्यूटिव डिवीजन होते हैं और फाइनली एक मदर सेल से फोर न्यू डॉटर सेल बनते हैं, और उन सभी डॉटर सेल्स में नंबर ऑफ क्रोमोसोम क्या होता है? हाफ होता है। ठीक है, when a cell divides by meiosis it produces four new cells instead just two. The new cells only have the half the number of chromosome than that of mother cell. तो इस टाइप के Cell Division को हम मियोसिस कहते हैं, जिसमें डॉटर सेल्स में number of chromosome mother cell के कंपैरिजन में हाफ हो जाता है। और यही जो सेल बने, ये जो चार सेल बने ना, यही गैमीट्स हैं। इन्हीं सेल्स को हम क्या कहेंगे? ये गैमीट्स हैं, चाहे स्पर्म कह लो चाहे एग कह लो। ये चारों सेल्स अब क्या कहलाएंगे? ये गैमीट्स कहलाएंगे। तो गैमीट्स का जो फॉर्मेशन होता है उसके लिए कौन से Cell Division की जरूरत पड़ती है? मियोसिस। और बॉडी में जब ग्रोथ की जरूरत पड़ती है तो कौन सा डिवीजन काम आता है? माइटोसिस। और यही आपको इस टॉपिक में समझना था। I think अब आपको एकदम क्लियर हो गया होगा कि माइटोसिस और मियोसिस में क्या डिफरेंस है। तो I hope कि इस वीडियो से आपको ये टॉपिक बिल्कुल सॉलिड कंसेप्ट समझ में आ गया। तो ऐसे ही वीडियोस आते रहेंगे class 9th के साइंस के लिए, चाहे वो फिजिक्स हो चाहे बायो हो। तो राघवेंद्र सर आपको class 9th के फिजिक्स और बायो के चैप्टर का वीडियो हमेशा लाएंगे। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रेगुलरली कंसिस्टेंटली इन टॉपिक को राघवेंद्र सर से पढ़ना है। ठीक है, क्लियर? तो अगर पीडीएफ की बात करें तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन करने के लिए आपको वीडियो में डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उस लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम से ज्वाइन कर लेना। और टेलीग्राम से अगर आप जुड़ जाते हो तो ये कंटेंट सारा पीडीएफ वहीं टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगा। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में अब आपको इस चैप्टर की एनसीईआरटी एक्सरसाइज का सोल्यूशन मैं दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।